नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में। आज हम सीखने वाले हैं Autrin capsules के बारे में। तो हम सीखेंगे कि ये मेडिकेशन जो है वो कौन से अलग अलग कंडीशंस को ट्रीट करती है, साथ ही जानेंगे उसका डोज वगैरह क्या है, कितने दिनों तक आप उसको यूज़ कर सकते हैं और उसके साइड इफ़ेक्ट्स वगैरह क्या हो सकते हैं। तो ये जो मेडिकेशन है वो खासकर खून की कमी को पूरा करने के लिए यूज़ की जाती है कि जो एनीमिया की कंडीशंस प्रोड्यूस होती है और उसके कारण अलग अलग जो सिम्टम्स डेवलप होते हैं, जैसे कि सांस लेने में दिक्कत होती है। तो जो एनीमिया का पेशेंट होता है कि जिसके अंदर खून की कमी है, आरबीसी की मात्रा बहुत कम है, एचबी बहुत ही कम है, तो उनको क्या होता है कि जब भी वो समझो कि थोड़ा सा चलते हैं, एक जगह से दूसरी जगह थोड़ा चल के जाते हैं, सीढ़ियाँ चढ़ते हैं, तो उनको काफ़ी जो है वो दिक्कत आती है। सांस लेने में उसके कारण उनको तकलीफ होने लगती है, थकान जैसा महसूस करते हैं, हाथ पैर जो है वो ठंडे हो जाते हैं। उसके अलावा त्वचा में जो है वो पीलापन देखने को मिलता है कि ये वाला हाथ आप देखो तो दोनों हाथ को जब आप कंपेयर करोगे तो ये वाला हाथ जो है वो काफ़ी आपको पीला दिखेगा और ये वाले हाथ में आपको जो है वो रेडनेस जो है वो देखने को मिल रही है। तो ऐसे कंडीशन प्रोड्यूस होती है। उसके अलावा पेशेंट जो है काफ़ी कमज़ोर महसूस करता है, चक्कर आने लगते हैं, सिर दर्द रहता है, दिल की धड़कनें भी अनियमित हो जाती है। तो ऐसे कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए ऑट्रिन के जो कैप्सूल्स जो है वो प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। तो उसके बारे में हम डिटेल में जानते हैं आज के लेक्चर में और सीखते हैं Autrin capsules के बारे में। तो ऐसे ही समझो कि आपको बहुत सारी दवाइयों के बारे में सीखना है तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं Autrin capsules के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन जिसको हम न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट्स की कैटेगरी के अंदर इंक्लूड करते हैं और ये जो मेडिकेशन है वो खासकर एनीमिया की जो कंडीशन है उसको ट्रीट करने के लिए यूज़ की जाती है कि जो विटामिन एंड मिनरल्स की डेफिशिएंसी के कारण होता है, कि स्पेशली आयरन की डेफिशिएंसी से, विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी समझो कि आपके शरीर में है और उसके कारण आपके शरीर में एच बी कम हो रहा है, आर बी सी कम हो रहा है। तो ऐसे कंडीशंस को ठीक करने के लिए Autrin capsules जो है वो प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो फाइजर लिमिटेड जो है उसका मैन्युफैक्चर है। फाइजर के बारे में मैं आपको बता दूं कि ये एक अमेरिकन मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी है कि जिसका हेडक्वार्टर्स जो है वो न्यूयॉर्क में है। तो अब जानते हैं ये मेडिकेशंस के कंटेंट के बारे में। तो यहाँ पे आप देख लो कि ऑट्रिन के अंदर जो कंटेंट है वो क्या प्रेजेंट है। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि साइनोकोबालामिन उसके अंदर प्रेजेंट है पंद्रह माइक्रोग्राम जितना। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आईपी के स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग टू उसको बनाया गया है।
फिर फेरस फ्यूमारेट जो है उसके अंदर 300 मिलीग्राम प्रेजेंट है और फॉलिक एसिड जो है वो 1.5 मिलीग्राम जितना ये कैप्सूल्स के अंदर प्रेजेंट है। फिर ये कैप्सूल के अंदर जो टिटेनियम डाइऑक्साइड करके भी एक इंग्रेडिएंट ऐड किया गया है, ब्रिलियंट ब्लू है, क्विनिलिन येलो है, कार्मोसिन जैसे अप्रूवल कलर्स यूज़ किए हैं। जो कैप्सूल का ये जो सेल होता है उसको बनाने में ये जो इंग्रेडिएंट्स भी यूज़ किए गए हैं। आगे जानते हैं तो जैसे मैंने अभी आपको बताया था कि उसके मैन्युफैक्चर कौन है, तो फाइज़र लिमिटेड उसके मैन्युफैक्चर है। बेसिक यूज़ समझ लेते हैं तो सबसे पहले जो एनीमिया के कंडीशन है उसको ये ठीक करता है। तो आरबीसी समझो कि आपके कम हो गए तो आरबीसी को इंक्रीज़ करना है कि जब किसी का ब्लड टेस्ट किया जाता है और उसमें पता चलता है कि आरबीसी बहुत ही कम हो गए हैं, तो आरबीसी काउंट बढ़ाने के लिए ये मेडिकेशन प्रिस्क्राइब की जाती है। फिर एचबी लेवल को इंक्रीज़ करने के लिए भी प्रिस्क्राइब किया जाता है। फिर समझो कि किसी के हैवी पीरियड्स रहते हैं और उसके कारण काफ़ी ब्लड लॉस होता है हर बार, तो ऐसे कंडीशन में उनको खून की कमी हो सकती है, उनके शरीर में आरबीसी और एचबी कम हो सकता है, तो उनको ये मेडिकेशन प्रिस्क्राइब की जा सकती है। फिर आयरन की डेफिशिएंसी आपके शरीर के अंदर, फॉलिक एसिड की डेफिशिएंसी है, बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी है, तो उसको पूरा करने के लिए ये मेडिकेशन जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। अब जानते हैं उसके डोज के बारे में। तो उसका जो डोज है वो एक कैप्सूल का रहता है पर डे, दिन में एक ही कैप्सूल यूज़ करनी होती है और जब तक आपकी डेफिशिएंसी पूरी ना हो तब तक ये पेशेंट जो है वो ये मेडिकेशन को खा सकता है। फिर बात करते हैं उसके साइड इफ़ेक्ट्स के। तो ये मेडिकेशन लेने के बाद कुछ माइनर साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे कि स्टमक अपसेट हर केस में नहीं होता, कुछ लोग ही ये फील करते हैं और उसके कारण कुछ लोगों को डायरिया या वॉमिटिंग हो सकते हैं, कुछ लोग कॉन्स्टिपेशन जैसा फील करते हैं, फिर नोजिया वॉमिटिंग जैसा फील होना। और ये एक साइड इफेक्ट होती है कि आपका जो स्टूल है, जो मल होता है, उसका कलर जो है वो चेंज हो सकता है, डार्क हो सकता है, तो उससे घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये मेडिकेशन के कारण जो है वो स्टूल करण चेंज होता है, बट ये कोई बीमारी का इंडिकेशन नहीं है। आगे जानते हैं ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस के। ऑट्रिन जो है वो कौन से मेडिकेशंस के साथ कॉम्बिनेशन में नहीं लेनी है। तो मान लो आप नाइट्रोफ्यूरोंटाइन जो है वो यूज़ कर रहे हैं, तो एक ही समय पे नाइट्रोफ्यूरोंटाइन और ऑट्रिन दोनों एक ही समय पे यूज़ ना करें। सेकंड, समझो कि एंटी कैंसर कोई ड्रग है, जैसे कि मिथोट्रिक्सेट कोई ले रहा है, तो मिथोट्रिक्सेट और ऑट्रिन दोनों एक ही समय पे आपको नहीं लेनी है। उसी तरह से पायरामिथामाइन है, फिनोबार्बिटल है, फिनेटोइन है और प्राइमिडोन जैसे मेडिकेशंस को एक ही समय पे ऑट्रिन के साथ नहीं लेनी चाहिए। आगे बात करते हैं ड्रग एंड फूड इंटरेक्शंस की। तो कौन से फूड को ये मेडिकेशंस के साथ नहीं लेने हैं? तो सबसे पहले मिल्क।
तो मिल्क और ऑट्रिन कभी भी एक साथ नहीं लेने चाहिए। सेकंड, मिल्क के बने हुए प्रोडक्ट से तो भी एक ही समय पे आप ना लें। मतलब कि समझो कि आप सुबह को ये टैबलेट खा रहे हैं तो सुबह के दौरान आप समझो कि मिल्क ले रहे हैं या फिर मिल्क के कोई प्रोडक्ट्स ले रहे हैं तो उसको जो है वो अवॉइड करना चाहिए। या फिर ये मेडिकेशन को आप रात को खाएं और रात को जब लेते तब वो ध्यान रखना है कि आप मिल्क नहीं लेते, मिल्क रिलेटेड कोई प्रोडक्ट्स नहीं लेते, टी है, कॉफ़ी है, मीट वगैरह और होल ग्रेन्स जो होते हैं उसका कंजप्शन आप ना करें कभी भी ऑट्रिन के साथ। तो जैसे मैंने अभी बताया कि एक साथ नहीं लेना है, कि समझो कि आप सुबह मिल्क लेते हैं तो उस वक्त ये टैबलेट ना खाएं, और समझो कि सुबह ये टैबलेट लेते हैं तो उस वक्त जो है वो मिल्क वगैरह आप कंज्यूम ना करें। अब बात करते हैं प्रेगनेंसी के दौरान। तो प्रेगनेंसी के दौरान ये मेडिकेशन जो है वो सेफ़ मानी जाती है कि अगर प्रेगनेंसी के दौरान किसी को आयरन की डेफिशिएंसी है, फॉलिक एसिड की डेफिशिएंसी है और उसके कारण उनका एच बी जो है वो काफ़ी कम है, खून की मात्रा बहुत ही कम है, तो ऐसे लेडीज़ को ये मेडिकेशन जो है वो प्रेगनेंसी के दौरान भी प्रिस्क्राइब की जाती है। पर ध्यान ये रखना है कि आपके जो गायनेकोलॉजिस्ट हैं उनकी एक बार सलाह लेना ज़रूरी है और उसके बाद ही ये मेडिकेशन स्टार्ट करें। तो ऐसे ही आप डिटेल में सीख सकते हैं मेडिसिन कोर्स के अंदर PHARMAROCKS के ऊपर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। Good luck and all the best. तो मेडिसिन कोर्स के बारे में मैं आपको बता दूं कि मेडिसिन कोर्स में आपको कौन सी डिटेल इंफॉर्मेशंस मिलती है। तो मेडिसिन कोर्स समझो कि कोई ज्वाइन करता है तो उसको प्रॉपर डिटेल में सीखने को मिलेंगे दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में, फिर वो डोज के बारे में भी सीख पाएंगे, उनके साइड इफ़ेक्ट्स क्या होते हैं, वार्निंग्स क्या होती है, और वो भी सिर्फ अफोर्डेबल प्राइस में एक साल तक। तो ये कोर्स को ज़रूर से ज्वाइन करें और ज्वाइन करने के लिए आप जो है वो हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.